Manzoor Ehtesham Hindi के बड़े लेखक थे। Sookha Bargad और Daastan-e-lapata जैसे उपन्यासों के लिए वो हमेशा याद किए जाएंगे। हाल ही में कोरोना ने जिन लोगों को हमसे छीना है, उनमें से एक मंजूर भाई भी थे। मंजूर भाई, हम सब लोग प्यार से उन्हें यही कहते थे, क्योंकि पूरा Bhopal यही कहता था। और Bhopal क्या, कमोबेश पूरा hindi समाज ही उन्हें यही कहता था, मंजूर भाई। लेकिन मैं शुरुआत में उन्हें मंजूर भाई नहीं कह पाया। वो मुझसे उम्र में दोगुने थे या शायद उससे भी ज़्यादा थे। सो भाई बोलते में मुझे बड़ा अटपटा लगता था। एक तो इतने बड़े दिग्गज लेखक, ऊपर से हम उनको भाई बोलें, कैसा तो भी फील होता था। मेरे भीतर का ये संकोच दूर किया एक दूसरे दिग्गज ने, यानी राजकुमार केसवानी ने। Manzur Ehtesham और राजकुमार केसवानी दोनों जिगरी यार थे। दोनों साथ साथ जिए और कमोबेश साथ साथ मरे। एक ही जैसी चीज़ों और एक जैसे आदर्शों के लिए जीते रहे और मरे भी तो एक जैसी तकलीफ, एक जैसे लक्षणों वाली, एक जैसी बीमारी से मरे। मैं अगर किसी एक की कहानी कहूँगा तो उसमें दूसरे का जिक्र होना लाजमी होगा, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में दोनों एक दूसरे में गड्ढ-मड्ड हैं। Manzur Ehtesham को मैंने किशोरावस्था में ही पढ़ना शुरू कर दिया था। Sookha Bargad की बड़ी चर्चा होती थी और मुंबई की दुकानों में राजकमल पेपर बैग्स की वो छोटी सी किताब आसानी से मिल भी जाती थी। तमाम पत्रिकाएं पढ़ता था। मंजूर भाई की बहुत कम चीज़ें छपती थीं, लेकिन उनका चर्चा हमेशा बना रहता। किसी न किसी बहाने कहीं न कहीं उनका नाम ज़रूर पढ़ने में आ जाता था। बरसों बीत गए, मैंने मुंबई छोड़ दी। कई शहरों में घूमते हुए मैं Bhopal पहुंच गया। वो 2005 का समय था। मैं दैनिक भास्कर में काम करता था। राजकुमार केसवानी हमारे संपादक हुआ करते थे। एक दिन मैंने देखा कि केसवानी जी के कमरे से एक सज्जन निकल के जा रहे हैं। ऊंचे, तंदुरुस्त, चौड़े, सुंदर, वेल ड्रेस्ड, ब्लू डेनिम का jacket, blue denim jeans, white T shirt और सिर पे British news news boy cap, वो जो छोटी वाली होती थी।
देखते ही मैं पहचान गया कि अरे, ये तो मंज़ूर एहतेशाम है। मैं दौड़ के केसवानी जी के केबिन में पहुँचा। दफ्तर में राजकुमार केसवानी का आतंक होता था। बहुत कम लोगों की हिम्मत होती थी कि सीधे सीधे उनके केबिन में घुस जाएँ। मैं उनका प्रिय था, बेहद प्रिय। तो मुझे अनुमति थी कि मैं कभी भी वहाँ पहुँच सकता था। मैं धड़धड़ाते हुए उनके केबिन में पहुँचा और पूछा, सर, ये जो अभी अभी गए हैं, ये मंजूर एहतेशाम थे ना? केसवानी जी ने एकदम खड़ूस अंदाज में, एकदम अपने चिर परिचित अंदाज में पूछा, क्यों, तुमको क्या करना है? मैंने कहा, मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। केसवानी जी दरअसल बहुत शरारती व्यक्ति थी। आंख वाँख नचा के बोले, उन्हीं के फ़ैन बनोगे, हमारे नहीं बनोगे। मैंने कहा, सर, फ़ैन तो आपका भी हूँ, लेकिन मंजूर एहतेशाम का फ़ैन बरसों से हूँ। वो बोले हाँ जो गए वो मंजूर भाई ही थे, और तुम क्या, हम सभी लोग उनके फ़ैन हैं। मैंने कहा, सर, अगली बार आएंगे तो ज़रा मुझे भी मिलवा दीजिएगा, मेरा बड़ा मन है उनसे मिलने का। केसवानी जी बोले, अगली बार क्या, अभी बुला देते हैं, नीचे तक ही पहुंचे होंगे। ये कह के उन्होंने फ़ोन उठाया। मैंने कहा, नहीं नहीं, अच्छा नहीं लगेगा, ऐसे मत कीजिए, अगली बार आराम से बुलाइएगा, ऐसे मत कीजिए। केसवानी जी हंसने लगे, अपने बिल्कुल उसी अंदाज में हंसने लगे। बोले, वैसे एक बात बताऊं तुमको, मंजूर भाई तुमको जानते हैं, मैंने उन्हें बता रखा है कि तुम अब भोपाल आ गए हो। ये सुन के तो मैं एकदम चकित रह गया, बहुत खुश हुआ। मेरे पास जनाने लायक कुछ भी नहीं था। उसके बाद भी मंजूर एहतेशाम मुझे जानते थे। ये सुनना अच्छा लगा था, बहुत अच्छा लगा था। किसी भी नौजवान लेखक को अच्छा लगेगा। लेकिन केसवानी जी तो केसवानी जी थे, इतना सब्र थोड़े था उनके पास। सीधे फ़ोन उठाया, ठेठ भोपाली अंदाज में बोले, अमा यार मंजूर भाई कहाँ पहुँचे, रास्ते में हैं? तो भाई मियाँ एक बार कल फिर दर्शन देंगे, आपको किसी से मिलवाना है। बिल्कुल, राजकुमार केसवानी के अंदर एक ख़ास बात यह थी कि भोपाल उनकी ज़ुबान पर रहता था, और मंजूर एहतेशाम में भी एक ख़ास बात थी। तो उनकी इस बातचीत के बाद इस तरह मेरी मुलाकात मंजूर एहतेशाम से हुई, बिल्कुल वीआईपी टाइप की मुलाकात।
अगले दिन केसवानी जी के केबिन में हम तीनों बैठे हुए थे। मुझसे थोड़ी देर तक बातचीत की मंजूर भाई ने, उसके बाद केसवानी जी और मंजूर भाई ये दोनों लोग शुरू हो गए। यहाँ की बातें, वहाँ की बातें, ले भोपाली ले भोपाली। शोले के सुरमा भोपाली के बाद मैंने पहली बार किसी को इतनी भोपाली बोलते हुए देखा था। मुझे तो भोपाल पहुँचे हुए बमुश्किल दो महीने हो रहे थे। बहुत सारी बातें तो मेरे सिर के ऊपर से गुजर रही थीं। बाजे वाली गली, जुमेराती बाजार, सुल्तानिया, घोड़ा नक्कास जैसे तमाम शब्द मेरे कानों में गूंज रहे थे। कुछ चीज़ों को मैं जानता था, कुछ चीज़ों को पहचान भी नहीं पा रहा था, लेकिन इस पूरी चर्चा में जो सबसे मज़ेदार बात थी वो था रस। दोनों की बातों से रस टपक रहा था। किस्सेबाजी का रस, भोपालियत का रस, पुरानी दोस्ती का रस, मोहब्बत का रस। कितना प्यार करते थे दोनों एक दूसरे से और आपस में खूब गालियां बकते थे। और ऐसी क्रिएटिव टाइप की भोपाली गालियां मैं सुन के हैरान था। वो मास्टर मदन का एक गाना है ना, हैरत से तक रहा है जहाने वफा मुझे, तुमने बना दिया है मोहब्बत में क्या मुझे। तो मैं बिल्कुल वैसी हैरत के साथ दोनों को ताक रहा था, दोनों की मोहब्बत को ताक रहा था। एक तरफ मेरे मेंटोर बैठे थे राजकुमार केसवानी, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति के पत्रकार, जिन्होंने भोपाल गैस त्रासदी से पहले ही ये न्यूज़ ब्रेक कर दी थी कि कुछ दिनों में यहाँ गैस डिजास्टर होने वाला है। दूसरी तरफ मेरे हीरो मंज़ूर एहतेशाम, हिंदी के सर्वश्रेष्ठ लेखकों में से एक। मैं ओवरवेल्म था। केसवानी जी ने मेरे सामने इतनी बार मंजूर भाई मंजूर भाई बोला कि ये संबोधन मेरी ज़ुबान पे चढ़ गया, मंजूर भाई। तब से मैं भी उन्हें मंजूर भाई कहने लगा। लोग कहते हैं कि मंजूर एहतेशाम अंतर्मुखी थे, बिल्कुल सही बात है। लोग कहते हैं कि मंजूर एहतेशाम बहुत कम बोलते थे, ये भी बिल्कुल सही बात है। लेकिन एक चीज़ जो सबसे महत्वपूर्ण है कि इन सब चीज़ों के बाद भी वो यारों के यार थे, दोस्तों के दोस्त। वो अपनी तरफ से बढ़कर आपसे दोस्ती नहीं करेंगे, लेकिन अगर आपने उनसे दोस्ती कर ली तो वे उस दोस्ती को एंजॉय करेंगे और लपक के एंजॉय करेंगे। मंजूर एहतेशाम के लेखन में एक टटकी किस्सा गोई है। वो दास्तान गोई जैसी नहीं है, वो भोपाल की पटियाबाजी या बैतबाजी नहीं है, वो विजयदान देथा या काशीनाथ सिंह जैसी फ्लैम्बॉयंट किस्म की किस्सा गोई नहीं है, लेकिन एक अलग तरह की किस्सा गोई है। थोड़ी नफासत, थोड़ी शरारत, थोड़े नटखट अंदाज में भरी हुई एक गंभीर किस्सा गोई। उस दिन पहली मुलाकात के बाद मुझे ये बात बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई कि ये किस्सा गोई किसी आसमान से नहीं आई है, बल्कि उस संस्कृति से आई है जिसमें वो पले बढ़े हैं, उन मोहल्लों से आई है जिनमें वे घूमे फिरे हैं। ये भोपाल से आई है। कुछ लेखक ऐसे होते हैं जिनके भीतर से उनका शहर बोलता है, उनके लिखे हुए पन्नों से उनका शहर झांकता है। Manzur Ehtesham के भीतर भोपाल बोलता था और वो ऐसा चाहते भी थे, और इसीलिए वो उन लेखकों के प्रति एक ख़ास लगाव रखते थे जो अपने लेखन के भीतर अपने शहर को दर्ज करते चलते हों, जैसे जेम्स जॉयस और उनका डबलिन, जैसे काफका और उनका प्राग, जैसे नजीब महफूज और उनका कैरो, जैसे ओरहान पामुक और उनका इस्तांबुल। जी हाँ, Manzur Ehtesham को हमें लेखकों की इसी परंपरा में रख के देखना चाहिए। मंजूर भाई पुराने समय से खूब पैदल चलते थे और बहुत बारीक बारीक चीज़ों को ऑब्जर्व करते थे और बहुत पढ़ते थे। सिर्फ अपने साथ के लेखकों को नहीं, सिर्फ महान लेखकों को नहीं, बल्कि बिल्कुल नए उभरते हुए लेखकों को भी पढ़ते थे। यही नहीं, पढ़ के उनके साथ संवाद भी करते थे। जैसे मैं अपनी ही बात बताऊं, जैसे मैं अपनी ही बात बताऊं तो 2005 में भोपाल में उनसे मुलाकात की, उनके साथ एक अच्छा समय गुजारने के बाद 2006 में मैं पंजाब चला गया और तब मेरी पहली कहानी पहल में प्रकाशित हुई, सामंत आंटी की लड़कियां। उसकी बहुत चर्चा हुई। तब क्या होता था कि पत्रिका में आपका टेलीफोन नंबर भी छाप दिया जाता था, कमोबेश अब भी यही हाल है। तो क्या होता था कि रचना छपने के बाद आपकी कोई प्राइवेसी बचती ही नहीं। किसी को अगर आपको गाली देनी है तो सीधे फ़ोन लगा के दे देगा, किसी को अगर आपकी तारीफ़ करनी है तो वो भी फ़ोन लगा देगा। तो मुझे भी बहुत फ़ोन आते थे, तो मैं कई फ़ोन से परेशान भी होता था। लेकिन ऐसे तमाम हालात में भी कुछ फ़ोन पाकर आप खुश होते हैं, कुछ लोगों का फ़ोन पाकर के आपको खुशी महसूस होती है। उन्हीं में से एक कॉल था Manzur Ehtesham का। उनसे वैसे भी बात होती रहती थी, लेकिन कहानी छपने के बाद उन्होंने एक विशेष फ़ोन किया और एक घंटे तक कहानी के बारे में बात करते रहे। मैं तो यही जान करके खुश हो रहा था कि Manzur Ehtesham ने मेरी कहानी पढ़ी है। 2006 की बात, क्या ज़रूरत थी उनको पढ़ने की? भाई न भी पढ़ते तो भी उनका कुछ थोड़ी बिगड़ता, लेकिन उन्होंने पढ़ी और पढ़ के फ़ोन पे चर्चा की। 2006 से 2009 के बीच मेरी छः कहानियाँ छपी और हर बार मंजूर भाई का प्रतिक्रियात्मक फ़ोन मुझे ज़रूर आया।
हमारे बीच ऐसे भी बात होती रहती थी, लेकिन कहानी छपने के बाद जो बातचीत होती थी वो थोड़ी ख़ास होती थी। ये बात मैं यहाँ क्यों बता रहा हूँ? सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि ध्यान दें, मंजूर भाई नए लेखकों पर भी बारीक निगाह रखते थे। और ये सिर्फ मेरा अनुभव नहीं है, बल्कि मेरे जैसे कई नौजवान लेखकों का अनुभव है कि मंजूर भाई उनके ऊपर बेहद बारीक नज़र रखते थे। अगर मंजूर भाई को आपकी रचना पसंद आ गई है तो वो आपको इतला भी देंगे और आप पर निगाह भी रखेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो सलाह और मार्गदर्शन का एक बड़ा सा बोरा खींच के आपके सिर पे दे मारेंगे और आप उसके बोझ तले दब जाएं। नहीं, वो ऐसा बिल्कुल नहीं करते थे, बल्कि एक लेखक के रूप में वो आपकी इंडिविजुअलिटी को स्पेस देते थे, आपकी वैयक्तिकता का सम्मान करते थे लेखन शैली के भीतर। वो कहते थे, आपने जो कुछ लिखा है वो आपका सिलेक्शन है, आपकी चॉइस है। आपने जो प्लॉट लिया है, जो ड्रामा क्रिएट किया है, वो आपकी चॉइस है। आपने जो शब्द चुने हैं वो आपकी चॉइस है। लेखन और ज़िंदगी चॉइस से चलते हैं। आप अच्छी चॉइस बनाओ, अच्छा सिलेक्शन करो, आपकी लाइफ अच्छी होगी। उसी तरह अच्छा सिलेक्शन करोगे, आपका फिक्शन अच्छा होगा। आपको ज़िंदगी भर अपनी चॉइसेस को अपग्रेड करना की, ज़िंदगी भर क्या, आपको अपनी चॉइसेस को अपग्रेड करने की ज़रूरत होती है। जब Manzur Ehtesham किसी लेखक से ये बातें कहते थे तो दरअसल वो उसकी कहानी के बारे में सलाह नहीं देते थे, बल्कि पूरी लेखन विधा के बारे में एक सलाह बन जाती थी। मंजूर भाई जिज्ञासु स्वभाव के थे। आजकल क्या लिख रहे हो, क्या पढ़ रहे हो, कौन सा नया सिनेमा देखा, इन सब चीज़ों के बारे में वो बेहद उत्सुकता और मधुरता से बात करते थे। हम दोनों की पसंद मिलती जुलती थी, हमारा स्वभाव मिलता जुलता था, इसलिए हम दोनों जल्दी ही एक धरातल पर आ गए थे। हम दोनों को दोस्तोवस्की बेहद पसंद था। हम दोनों ब्रदर्स करमाजोव के बारे में कई बार बात करते थे। हम दोनों लीडिया डेविस और क्लैरिस लिस्पेक्टर की चर्चा करते रहते थे। सॉल बेलो के बारे में चर्चा करते रहते थे। सॉल बेलो का एक नॉवल था सीज द डे, ये नॉवल उन्हें बहुत पसंद था। हम दोनों खुद को एक पोस्ट मॉडर्न राइटर की तरह देखते थे। हम दोनों ही एलियनेशन की थीम पे काम करते थे, इसीलिए हमारे बीच पोस्ट मॉडर्न तकनीकों को लेकर काफ़ी बात होती थी और इस बातचीत का लाभ मुझे मिलता था। मंजूर भाई अंतर्मुखी थे, लेकिन एक बार अगर आप उन्हें सही तरीके से छेड़ दें एक बार सही चाबी घुमा दें तो वो बहुत अच्छी तरह बोलते थे और लगातार बोलते थे, जैसे आपने पियानो के किसी सही कॉर्ड को छू दिया हो। ऐसे संगीतमयी तरीके से बोलते थे मंजूर भाई। जैसे Daastan-e-lapata के बारे में उनसे जो बातचीत हुई थी वो मुझे अभी भी याद आती है। Daastan-e-lapata उनका सबसे सुंदर और सबसे परिपक्व उपन्यास है। अंग्रेजी में अनुवाद हुआ, Jason Grunebaum और Ulrike Stark ने अनुवाद किया, टेल ऑफ मिसिंग मैन। इस किताब ने उनकी कीर्ति सरहद पार पहुंचाई और इस तरह पहुंचाई कि उनकी मृत्यु के बाद अभी हाल में पिछले सप्ताह NewYork Times ने एक Obituary छापा, उन्हें याद करता हुआ एक लेख प्रकाशित किया। कितनी सुंदर और सराहना के लायक बात है। मंजूर भाई इतने बड़े लेखक थे कि वे ये सारी चीज़ें डिज़र्व करते थे। तो जनाब, हम कह रहे थे कि Daastan-e-lapata के बारे में हमारी कई बार बात होती थी और वो बातचीत मेरे लिए बेहद यादगार बातचीत है। इस कहानी का जो मुख्य किरदार है ज़मीर अहमद, वो थोड़ा अजीब है। वो ख़ास किस्म के पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से जूझ रहा है। उसमें एक सेंस ऑफ एलियनेशन है, यानी अपनों के बीच रहते हुए भी वो परायेपन का बोध कर रहा है। भारतीय समाज में एक मुस्लिम व्यक्ति को ये एलियनेशन कई बार फील होता है कि अपने देश में रहते हुए भी उसे लगता है कि उसके साथ पराये जैसा व्यवहार किया जाता है या वो कुछ पराये लोगों के बीच आके बैठ गया है। ये बोध वैसे तो मंजूर भाई के पूरे साहित्य में है, लेकिन Daastan-e-lapata में ये ख़ास तौर पर दिखाई देता है। और तीसरी जो सबसे बड़ी चीज़ इस किरदार में है वो है अनैतिक होने का बोध। उन्नीस सौ चौरासी की वो मनहूस रात जब Bhopal में गैस लीक हुई थी और एक खतरनाक मंजर बन गया था और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम एक डिजास्टर हुआ था, उस रात ज़मीर अहमद नाम का वो चरित्र एक वेश्या के साथ सो रहा था। जब उसे पता चलता है कि रात इतनी बड़ी त्रासदी हुई, इतने सारे लोग मारे गए हैं, तब वो एक अजीब किस्म के नैतिक बोध में चला जाता है। नैतिकता और अनैतिकता का ये द्वंद्व ज़मीर अहमद को एक एंटी हीरो बना देता है। Daastan-e-lapata का नायक एक एंटी हीरो है। और ये बात, ये मुद्दा हमारी बातचीत के केंद्र में उसके आसपास घूमता रहता था, एंटी हीरो।
Manzoor Ehtesham के तमाम नायकों में एक हल्की सी नकारात्मकता होती थी जो उसे एंटी हीरो बनाती थी। मैंने उनसे पूछा, क्या ये दोस्तोवस्की के कारण है? क्राइम एंड पनिशमेंट का रस्कोलनिकोव एंटी हीरो है, द पजेस्ड का नायक एंटी हीरो है, ब्रदर्स करमाजोव में एंटी हीरो के लक्षण हैं और आपके यहाँ भी हैं। तो क्या सच में इसका और आपके सारे उपन्यासों का दोस्तोयेव्स्की के साथ कोई रिश्ता बनता है? तो वह हंस पड़े, जोर से हंसे। उन्होंने एक बेहद दिलचस्प बात बोली इसके बाद जो मैंने आज तक गांठ बांध के रखी है। उन्होंने कहा कि शायद दोस्तोयेव्स्की दुनिया का पहला पोस्ट मॉडर्न राइटर था। उन्होंने कहा कि देखो, जब तक जेम्स बॉय तब तक जेम्स जॉयस का मॉडर्निज्म नहीं आया था, टी एस एलियट और फ्रांस काफ्का का मॉडर्निज्म नहीं आया था, दुनिया चेखोवियन नैरेशन को एंजॉय कर रही थी, टॉल्स्टॉय के आइडियलिज्म को पसंद कर रही थी। उनके पहले ही दोस्तोयेव्स्की के लेखन में पोस्ट मॉडर्न गुण दिखाई देने लगे थे। इसीलिए बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी के कई पोस्ट मॉडर्न राइटर न चाहते हुए भी अनजाने ही दोस्तोयेव्स्की के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। ये एक बहुत बड़ा ऑब्जर्वेशन है, एक बड़ा इंसाइट है। बहुत कम लोग इस तरफ इशारा करते हैं, लेकिन मंज़ूर एहतेशाम जैसे लेखक बाकायदा अपने जहन में इस बात को लेकर चल रहे थे और ये सब करते हुए वो कहीं से कोई दावा नहीं करते थे, कोई हल्ला नहीं करते थे। आगे आने के लिए उन्होंने कभी अपने बगल वालों को धक्का नहीं दिया। आलोचना के कठिन से कठिन मौके पर भी उन्होंने अपनी विनम्रता बनाए रखी। भोपाल जैसे शहर में रहते हुए भी वो तमाम दंद फंद से दूर रहे। उनका अपना कोई गैंग नहीं था। उनकी लिखी हुई किताबें ही उनका एकमात्र गैंग है। मंज़ूर एहतेशाम किसी के भरोसे नहीं खड़े हैं, अपनी किताबों और लेखन के बदौलत खड़े हैं, पूरी विनम्रता के साथ खड़े हैं, पूरी दृढ़ता के साथ खड़े हैं। विनम्र होने का अर्थ ये नहीं है कि वो लुंज पुंज थे या उनका कोई स्टैंड नहीं था, बल्कि वो पूरी तरह से दृढ़ थे। चीज़ों के बारे में उनका स्ट्रांग ओपिनियन था, लेकिन हर जगह उस ओपिनियन को जाहिर करना वो गैर ज़रूरी समझते थे।
तहजीब से भरा हुआ, शालीन, सलीकेदार जीवन और वैसा ही लेखन। हिंदी में ऐसे लोग दुर्लभ हुए। कुछ कुछ अज्ञेय ऐसे थे, निर्मल वर्मा ऐसे थे, कुंवर नारायण ऐसे थे और Manzur Ehtesham ऐसे हुए। अज्ञेय में तो अच्छी खासी नेतागिरी भी थी। निर्मल वर्मा भी बाज दफ़ा मंचों पे खड़े होकर अपने विरोधियों से मोर्चा लेते हुए हमें दिख जाते हैं, लेकिन कुंवर नारायण और Manzur Ehtesham, इनमें तो किसी के प्रति कोई द्वेष ही नहीं था। अपने आलोचकों से भी ये लोग मुस्कुरा के मिलते थे और साहित्य के ग्रुप फोटो में खड़े होने की भरपूर जगह देते थे। अपने आलोचकों के साथ डील करने का ये तरीका बहुत सुंदर तरीका है। कुंवर नारायण और Manzur Ehtesham से पता नहीं मैं कितना सीख पाया हूँ, लेकिन ये कोशिश मुझे बहुत आकर्षक लगती है। और जैसे कि मेरी आदत है, मैं अपनी डायरी में नोट करता चलता हूँ। अच्छे लेखकों के साथ बात करने के बाद कि उनकी कौन सी अच्छाइयाँ हैं जिन्हें मुझे अपने जीवन में उतारना चाहिए, मैं इन बातों को नोट करता हूँ अपनी डायरी में। तो अपने नौजवान दोस्तों के लिए मैं वो लिस्ट शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने मंजूर भाई से सीखते हुए, उनसे बात करते हुए बनाई थी। मैं सारी बातें नहीं शेयर करूँगा, लेकिन कुछ चुनिंदा बिंदु ज़रूर बताऊँगा और वे बिंदु इस तरह हैं। लेखक के लिए सबसे ज़रूरी है अनुशासन। हर रोज़ लिखना है, यानी हर रोज़ लिखना है। नंबर दो, आपका लिखा हुआ शब्द फाइनल नहीं है, आपको बार-बार उसके पास जाना है, उसको जांचते रहना है। नंबर तीन, एक लेखक के रूप में आपको तमाम आलोचनाओं, प्रशंसाओं और निंदाओं को सरवाइव कर जाना है। नंबर चार, दुनिया बार-बार बदलती है, हम भी बार-बार बदलते हैं। एक लेखक के तौर पर हमें इन दोनों बदलावों पर बारीक नज़र रखनी होगी। नंबर पाँच, दूसरों की अच्छाइयों से सीखो, उनकी अच्छाइयों पे ध्यान दो, खामियों पे ध्यान मत दो, क्योंकि खामियां ऑलरेडी आपके अंदर होती हैं और पर्याप्त मात्रा में होती हैं। नंबर छः, काम नहीं कर पा रहे, तुम्हें मन माफिक नतीजा नहीं मिल पा रहा, तो उदास मत हो वो। एक शेर मंजूर भाई बार बार कहते थे, रात जितनी संगीन होगी सुबह उतनी रंगीन होगी। तो इस आशावाद को कभी मत छोड़ो।
तो ये तो हो गई काम की बात, जिसे लेकर वो बहुत सख्त थे, अनुशासन से भरे हुए, लेकिन निजी ज़िंदगी में नर्म दिल, सहनशील। मेरे लिए तो वो टेडी बेयर जैसे थे, वैसे ही गोलू मोलू, प्यारे से खिलौने जैसे। मैं जब भी उनसे मिलता था, उनसे गले लगता था और उसके बाद उनके पेट पे गुदगुदी करता था और ये बोलता था कि आप मेरे लिए खिलौने हो। और वो इस बात पर बहुत हंसते थे, कहते थे खिलौना हूँ तो खेलो मेरे साथ, खाओ खेलो। फिर हम बातें करने लग जाते थे, अपने बातों से, अपने शब्दों से खेलने लगते थे। ये सब बातें मैं आज याद कर रहा हूँ, बहुत दुख के साथ याद कर रहा हूँ। ये बहुत ख़राब समय चल रहा है। लोग ऐसे बिछुड़ रहे हैं जैसे पतझड़ में दरख्तों से पत्ते गिरते हैं। कोरोना के कारण मेरे पिताजी की मृत्यु हुई, जो मेरे सबसे अच्छे दोस्त थे। कोरोना के कारण राजकुमार केसवानी की मृत्यु हुई, जो मेरे सबसे आदरणीय बुजुर्ग थे। कोरोना के कारण मंजूर एहतेशाम का निधन हुआ, जो मेरे प्रिय लेखक, सखा और भाई थे, मंजूर भाई। और विडंबना है कि मैं इन तीनों के अंतिम दर्शन नहीं कर पाया, इनकी अंतिम यात्रा का हिस्सा तक नहीं बन पाया। मुक्तिबोध के शब्दों में कहूँ तो ये सच में कैसी ट्रेजेडी है नीच। मंजूर भाई और राजकुमार केसवानी दोनों के पसंदीदा शायर एक ही थे, इजलाल मजीद। उनका एक शेर दोनों ही अक्सर कोट किया करते थे। आज इस मौके पर वो शेर याद आता है। शेर है, कोई मरने से मर नहीं जाता, देखना वो यहीं कहीं होगा। कोई मरने से मर नहीं जाता, देखना वो यहीं कहीं होगा। मंजूर एहतेशाम और राजकुमार केसवानी दोनों को हम इसी शेर से याद करते हैं। दोनों मर के भी मरे नहीं हैं, दोनों कहीं नहीं गए। लेखक कहीं नहीं जाता, वो हमारे आसपास रहता है, हमारी किताबों से झांकता है, हमारी लाइब्रेरी में सोता है, हमारे लिखे गए शब्दों के भीतर जागता है, हमारे बोले गए शब्दों के भीतर वास करता है, हमारे सुने गए शब्दों के भीतर मुस्कुराता है। हमारी किताबों में एक अनलिखे अध्याय की तरह हमेशा दर्ज रहता है। तो इन्हीं बातों के साथ मैं अपना ये वक्तव्य यहीं पर विराम लेता हूँ, समाप्त करता हूँ। मंजूर एहतेशाम, राजकुमार केसवानी और इनके बहाने इस पूरे दौर में हम जितने लोगों से विदा हुए, बिना अलविदा कहे मौका भी नहीं मिला हम लोगों को अलविदा कहने का।
ऐसे तमाम लोगों के प्रति अपनी शब्दांजलि, श्रद्धांजलि, आदरांजलि प्रस्तुत करते हुए इस संक्षिप्त वक्तव्य को मैं यहीं पर विराम देता हूँ। नमस्कार।